नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी को डेली अखबार के माध्यम से शिक्षा विभाग से संबंधित यदि कोई भी न्यूज प्रकाशित किया जाएगा तो all TET taiyari channel के माध्यम से सुबह सुबह जरूर दिया जाएगा। शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की बनेगी समेकित नीति, ये बात आप सभी जानते हैं कि कल शिक्षा विभाग में फिर से बैठक थी। पहले होगी सक्षमता पास शिक्षकों की पोस्टिंग, प्राथमिकता और पदों की उपलब्धता पर होगा ऐच्छिक तबादला। ये बात आप सभी जान लीजिए कि शिक्षा विभाग लगातार जो है वो इस पर काम कर रही है। राज्य में सरकारी स्कूलों के सभी कोटि के शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की समेकित नीति बनेगी। प्रस्तावित नीति के तहत पहले सक्षमता पास जो है शिक्षक, उनकी पोस्टिंग जो है वो स्थानांतरण किया जाएगा, उसके बाद शिक्षकों का स्थानांतरण किया जाएगा। उच्च पदस्थ सूत्रों के माने तो शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की नीति तैयार करने के लिए शिक्षा सचिव की अध्यक्षता वाली कमेटी जल्द ही अपनी रिपोर्ट सौंप देगी। माना जा रहा है कि कमेटी हफ्ते भर के अंदर अपनी रिपोर्ट शिक्षा विभाग को सौंप देगी। हालाँकि सबसे बड़ी उलझन है कि पहली सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों पोस्टिंग होती है तो इससे खाली पद भरेंगे। ऐसे में शेष कोटि के शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए कितने पद बचेंगे, इस सवाल का हल ढूंढने में भी शिक्षा सचिव की अध्यक्षता वाली कमेटी लगी हुई है। इसलिए कि सक्षमता परीक्षा पास नियोजित शिक्षकों की संख्या एक लाख सत्तासी हजार है और एक लाख सत्तासी हजार शिक्षकों की पोस्टिंग विशेष शिक्षक के रूप में होनी है। यह तो तय माना जा रहा है कि प्रस्तावित नीति के तहत होने वाले स्थानांतरण पदस्थापन में दिव्यांग एवं असाध्य रोगों से पीड़ित शिक्षकों को प्राथमिकता मिलेगी। वैसे दंपति जिनमें पति पत्नी दोनों ही शिक्षक हैं, उन्हें भी प्राथमिकता मिलेगी। इसके साथ ही महिला शिक्षकों के ऐच्छिक स्थानांतरण पदस्थापन का भी पूरा पूरा ख्याल रखे रहेगा। बाकी पुरुष शिक्षकों की बात करें तो उनमें 40 वर्ष तक की उम्र के शिक्षकों का ऐच्छिक स्थानांतरण पदस्थापन पदों की उपलब्धता पर निर्भर करेगा। इसे भी प्रायः तय माना जा रहा है कि शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण शिक्षा विभाग के राज्य मुख्यालय से किए जाएंगे। शनिवार को कमेटी ने अपनी बैठक में शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की प्रस्तावित नीति से संबंधित ड्राफ्ट को तय मानकों की कसौटी पर जांचा। कमेटी दूसरी बार शनिवार को बैठी थी।
इसके पहले कमेटी की बैठक 11 जुलाई को हुई थी। कमेटी को शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की प्रस्तावित नीति के साथ ही कमेटी को बिहार शिक्षा सेवा प्रशासन उप संवर्ग के कैडर का पुनर्गठन, अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति एवं सरकारी स्कूलों की अवकाश तालिका के निर्धारण की नीति भी तय करनी है। आपको याद दिला दूँ कि यह कमेटी शिक्षा विभाग के सचिव की अध्यक्षता में बनी है और इसके सदस्यों में बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक, प्राथमिक शिक्षा निदेशक एवं माध्यमिक शिक्षा निदेशक भी शामिल हैं। तो कमेटी लगातार बैठक कर रही है। इसमें सबसे ज़्यादा माथापेची यही हो रहा है कि भाई कितने पद जो है वो बचेंगे। देखिए, इसमें पद बचने की कोई बात नहीं है। एक शिक्षक दूसरे जगह जाएगा, दूसरा शिक्षक जो है उसी जगह आएगा। मतलब एक दूसरे जगह जाने से जो है अपने आप ही सीट खाली भी होगा और भर भी जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर शिक्षक ऐसे हैं जो 40 kilometre, 50 kilometre, 30 kilometre, 15 kilometre, 20 kilometre, 10 kilometre दूर हैं और उन्हीं के आसपास में जो है वो सीट खाली है। तो जैसे ही उनके यहाँ पर जो शिक्षक आए हैं वो अपने घर के तरफ जाएंगे तो स्वाभाविक है वो सीट खाली हो जाएगी और उसी सीट पर फिर वो दूसरे वाले शिक्षक आएंगे। तो इस प्रकार से भी थोड़ा सा देखना होगा, क्योंकि खाली पद यदि वैसे ही पहले से आकलन करके देखा जाएगा तो उससे सही सही जो है वो जानकारी पदाधिकारी को नहीं लगेंगे। लेकिन स्थानांतरण की नीति यदि तय हो जाता है, उसके बाद यदि फॉर्म लिया जाता है तो पता चल जाएगा कि कितने बाहर जा रहे हैं और कितने अपने ही सीट पर रहना चाहते हैं या कितने जो है एक दूसरे जगह जाना चाह रहे हैं। ये नीति में जो है थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा और स्थानांतरण का फॉर्म जब भर लिया जाएगा तभी पता चलेगा। वैसे यदि जोड़ा जाएगा तो उससे पता नहीं चलने वाला है। लेकिन पहले जो है वो विशिष्ट शिक्षकों का पदस्थापन किया जाएगा, ये बिल्कुल तय है। उसके बाद बीपीएससी से जितने भी बहाल शिक्षक हैं उनका भी स्थानांतरण होगा। और आपने इस वीडियो में ये भी सुना होगा कि जिला संवर्ग के जो हमारे साथी हैं एक जिला से दूसरे जिला भी जा पाएंगे, ये भी इसमें लिखा हुआ था। प्रमुखता से इस खबर को आज जो है वो प्रकाशित किया गया है। संबंधित विषयों पर विस्तार से चर्चा भी की गई है। संबंधित विषय आप सभी जानते हैं। अवकाश तालिका को लेकर भी चर्चा की गई। स्थानांतरण पदस्थापन को लेकर कोई स्पष्ट नीति नहीं है अभी तक, ये बात आप सभी जानते हैं। इससे कई तरह की समस्या हो रही है। यही नहीं, शिक्षकों की परेशानी भी बढ़ गई है। लिहाजा सरकार ने शिक्षकों को राहत देने और उनकी परेशानी कम करने के उद्देश्य से एक स्पष्ट नीति बनाना चाहती है ताकि उनके स्थानांतरण का पदस्थापन को व्यावहारिक बनाया जा सके। सात दिन के अंदर कहा गया है कि रिपोर्ट जो है वो शिक्षा विभाग के पास में सौंप दिया जाएगा। तो सात दिन हम सभी को इंतजार करना होगा। मतलब ये रख लीजिए कि इस महीना में ये सब सभी नीति जो है वो तय कर लिया जाएगा, तभी ना अगले महीना सक्षमता पास विशिष्ट शिक्षकों का भी पदस्थापन होगा उसी नीति के तहत। तो आप बने रहिए all TET taiyari channel के साथ। पल पल के अपडेट मैं आप सभी को देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। लगातार हम सभी एकजुट हो रहे हैं और सरकार इस बात को जानती है क्योंकि संख्या कुछ ज़्यादा है। बीपीएससी से जो बहाल शिक्षक हैं उनकी संख्या भी ज़्यादा है, नियोजित शिक्षक का तो हो ही रहा है, बीपीएससी वालों का भी होगा, इसमें कहीं से कोई दोहराई की बात नहीं है। थोड़ा सा इंतजार हम सभी को करना होगा जब तक नीति सामने नहीं आ जाती है। तो आप बने रहिए all TET taiyari channel के साथ। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।